नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजमणि सिंह। आज आप देख रहे हैं RAJU SNAKE CARE. तो आज हम लोग एक गांव में आए हुए हैं। गांव का नाम है चांदपुर रैया। एक नीरज भाई हैं, उनके घर में एक सांप निकला हुआ है, तो उसी को रेस्क्यू करने आए हैं। तो आप बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ और देखिए सांप कौन सा है। ये बताया जा रहा है कि यहाँ ये एक कॉर्नर में जो है एक सांप बैठा है, तो उसको हम देख रहे हैं। कुछ शाम का समय है, तो ये कॉर्नर में देखिए, आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे है और निकालने का प्रयास कर रहे हैं और काफ़ी तेज़ है। ये cobra सांप है, ये आप देख सकते हैं। और ये इधर उधर काफ़ी तेज़ भग रहा है, कंट्रोल नहीं हो रहा है। तो इसको हम बाहर ले चलते हैं और आपको बताते हैं। तो इसको हम लेकर बाहर आ गए हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि ये cobra सांप है, जो कि अपने क्षेत्र में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला एक विषैला सांप है। ये कई नामों से जाना जाता है, जैसे cobra, नाग, फेटार, गेहूंवन और करिया सांप।
अभी अच्छा हुआ है।
इसकी पहचान जो ये है कि ये काला और भूरे रंग का हो सकता है। इसके फन पर चश्मे का एक निशान होता है और ये खतरा या गुस्सा होने पर अपने फन को उठाकर खड़ा हो जाता है।
अच्छा तो काट सकत बा।
और इसके फन पर एक काले रंग का निशान होता है।
ऐसने जीभ रही ओकर जवन चार पैर है, ऐसे जीभ निकाल के
सामने भी दो देखने पे पता चलता है इसके काले बिंदु पाए जाते हैं फन के सामने। और ये चूहों की तलाश में हमारे घर के अंदर आ जाता है। तो ये देखिए, पीछे एक हल्का सा फन का निशान है, दिखाई दे रहा है। ये देखिए, ये हल्का केंचुल में भी है और वहाँ तो काफ़ी तेज़ी दिखा रहा था, लेकिन यहाँ पे ये कुछ बाहर आ गया है तो कुछ सुस्त है। ये इसी तरीके से अपने फन को उठा के खड़ा हो जाता है। और ये देख सकते हैं सफ़ेद घिरे हुए जो है एक काला बिंदु पाया जाता है सामने, और काफ़ी ख़तरनाक सांप होता है काटने पर। और आप देख रहे हैं, इसे पहचान लीजिए। ये अक्सर बरसात के सीज़नों में या गर्मी के सीज़न में ये हमारे घरों के अंदर आ जाता है और ख़ास करके ये चूहों की तलाश में हमारे घर के अंदर आता है।
और इसका जो मुख्य भोजन है वो चूहा है, मेढक है, सांप है, अंडे हैं। ये बड़े चाव से खाता है। और देखिए इसको हम उठा रहे हैं। और इनके छिपने की जगह ये मान चलिए कि हमारे खेतों में, लकड़ी के ढेर में, बिल दरार एवं उपली कंडों में अक्सर देखने को मिल जाते हैं। और ये अचानक दबने पर हमें काटते हैं। इनकी जो लंबाई होती है वो लगभग 4.5 से 5.5 फीट हो सकती है, लेकिन ये कभी-कभी 7 फीट तक भी देखे गए हैं। मादा जो है मार्च से जुलाई के बीच में है जो है ये 12 से 30 अंडे देती है। और इन सांपों की उम्र लगभग 15 से 16 वर्ष हो सकती है। वैसे सांप हमें जानबूझकर कभी नहीं काटता है, अचानक दबने पर ही काटता है या उसे छेड़छाड़ किया जाए तब काटता है। कोई भी सांप हमें मतलब कि जल्दी काटता नहीं है, वो काफ़ी शर्मीले और डरपोक होते हैं जो कि भागने का प्रयास करते हैं और अपने आप को इधर उधर छिपाने का प्रयास करते हैं। यदि ऐसा सांप आपको कभी काट ले तो आप हॉस्पिटल ज़रूर जाएं। तो कुछ हम आपको टिप्स बता रहे हैं जिससे कि सर्पदंश से बचा जा सकता है या सांपों से बचा जा सकता है। तो सबसे पहले आप घर में साफ़ सफाई रखें, बिल व दरारों को गीली मिट्टी से जाम कर दें और अंधेरी जगह में जाने से पहले आप टॉर्च का उपयोग करें। ज़मीन पर न सोएं और पुरानी लकड़ी का ढेर, ईंटों का ढेर को यदि आप साफ़ सफाई कर रहे हैं तो उसको बड़ी सावधानी से साफ़ करें, क्योंकि उसमें सांप हो सकता है। यदि ऐसा सांप आपको काटे तो आप जो है झाड़ फूंक के चक्कर में ना पड़ें और तत्काल जो है हॉस्पिटल ले जाएं। तब इसको हम थोड़ा सा पैक करते हैं। तो आप हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में। और अगर यदि ऐसा कहीं भी आपको अपने Soraon क्षेत्र में सांप दिखता है तो आप हमें स्क्रीन पे चल रहे नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं। तो ये देखिए लोग काफ़ी भीड़ भाड़ मचाए हुए हैं। तो हम जहाँ भी जाते हैं वहाँ पे लोगों को ये सारी चीज़ें बताते हैं। तो आप धन्यवाद और नमस्कार।